Talent copycat के इस एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं ये ध्यान उस मिस्टीरियस व्यक्ति के सामने गिरा पड़ा था और जब वो व्यक्ति उसके टैलेंट चेक कर रहा था वो ये बात जानकर हैरान हो गया था कि आखिर ये ध्यान के पास इतने ज्यादा टैलेंट्स कैसे थे कि नीचे गिरा ये ध्यान उसे बताता है आखिर कैसे लगा था कि कोई जान पाएगा कि मेरे पास किस किस तरह का है और कितने ज्यादा टैलेंट्स हैं। पर वो व्यक्ति अभी भी बिल्कुल शांति से ये ध्यान को बताता है कि फालतू में नर्वस होने की कोई भी जरूरत नहीं थी, क्योंकि भले ही इतने सारे टैलेंट्स होना अपने आप में ही काफी खास बात है, पर वो टैलेंट्स कितने कर काबिल होंगे वो कल्टीवेटर के लक या फिर उनकी यात्रा पर मिले गए मौकों पर निर्भर करता था। और वो मिस्टीरियस पर्सन ये ध्यान से एक बात साफ करता है कि उसे ये ध्यान का ये खास राज जानने का कोई भी इंटरेस्ट नहीं था और ना ही उसे इस चीज से ज्यादा फर्क पड़ता था। और उनकी इस बड़ी बड़ी रैंक वाली बातों से ये ध्यान थोड़ा हैरान हुआ पूछ रहा था, सीनियर आपकी बातें काफी अलग से है, आखिर आपको सक्सेसर बनाने से क्या मतलब था और आखिर आपकी रैंक क्या है, क्योंकि देखने से ये तो नहीं लगता कि आप एक मोनार्च रैंक एक्सपर्ट हो। जिस बात पर वो व्यक्ति ये ध्यान को बताता है कि जैसे उसे ये ध्यान के राजों से फर्क नहीं पड़ता तो वैसे ही ये ध्यान उसके राजों को राज ही रहने दे तो बेहतर होगा। पर ये बात काफी अच्छी थी कि ये ध्यान के पास स्पेशल टैलेंट जैसा रेयर टैलेंट था, क्योंकि उसी टैलेंट के साथ ही इस जगह पर आया जा सकता था और वो यहाँ पर बस ये टैलेंट पाई गई जनरेशन को एक मैसेज देना चाहता था और उसी के साथ साथ कुछ एडवाइसेस भी। और वो ये ध्यान को बताता है कि क्योंकि उसके पास काफी खास खास तरह के अलग टैलेंट्स थे तो वो उसकी क्राइटेरिया में पक्का आएगा और उसके पास एक बहुत ही कमाल का तरीका था ये ध्यान को जल्द से जल्द एक ग्रैंड मास्टर रैंक में पहुंचाने का। और ये ध्यान देख रहा था कि उसके बात करने के तरीके से ऐसा तो बिल्कुल नहीं था कि वो व्यक्ति कुछ झूठ बोल रहा था। और ये ध्यान उनसे पूछता है कि आखिर ऐसा कौन सा तरीका था जो उसे जल्दी ग्रैंड मास्टर बना देगा, जिस पर वो पर्सन बताता है कि भले ही ये ध्यान के पास बहुत से टैलेंट्स थे और उन सभी के ही अलग अलग सिचुएशन मुताबिक अलग अलग तरह के इस्तेमाल थे, पर बात ये थी कि ये ध्यान के ज्यादातर टैलेंट्स या तो लो टायर के थे या तो मिड टायर के। जो पक्के एक्सपर्ट्स होते हैं उनके ज्यादातर हर एक टैलेंट एपेक्स टायर तक तो होता ही है, क्योंकि खतरनाक लड़ाइयों में अगर तुम्हारे पास ज्यादा टैलेंट भी हुए वो लो टायर के टैलेंट्स लड़ाइयों में बस एक तरह का बोझ ही बनेंगे और उल्टा ये ध्यान को उनका इस्तेमाल कर कर एकदम घाटा होगा। जिस बात को अच्छे से समझता हुआ ये ध्यान भी सोच रहा था इसने ये बात बहुत ही सही कही है, अगर मैं लड़ाई के दौरान एक लो टायर के टैलेंट का इस्तेमाल करूंगा तो मेरा दुश्मन बस इस मौके का फायदा उठाएगा। पर लगता है कि आज से टैलेंट कॉपी करने वक्त मुझे और भी अच्छी तरह ध्यान रखना पड़ेगा कि मैं कितने रैंक के टैलेंट को कॉपी कर रहा। और फिर वो व्यक्ति आगे बताता है कि ये ध्यान के पास जितने भी लो टायर के टैलेंट्स होंगे ये ध्यान की ग्रोथ उतनी ही रुकती जाएगी और अगर ये ध्यान जल्दी और शक्तिशाली ग्रो होना चाहता था तो उसके पास आगे बढ़ने के लिए सिर्फ एक ही रास्ता था और वो खास रास्ता था कि ये ध्यान को अभी से ये ध्यान को अपने सभी के सभी टैलेंट्स को एपेक्स टायर तक लेवल अप करना पड़ेगा और फिर उसके पास जो मौजूद सभी टैलेंट्स थे वो उसे पहले से दो गुना ज्यादा शक्तिशाली बना देंगे। और ये ध्यान इस बात से एकदम शौक होता पूछता है कि उसने आज तक ऐसा कभी भी कुछ सुना नहीं था। वो इतना जानता था कि ताकतवर होने के लिए कल्टीवेशन टैलेंट को आगे बढ़ाया जाता था, पर क्या सभी टैलेंट्स को भी एपेक्स टायर तक किया जा सकता था? जिस बात का जवाब देते हुए वो पर्सन बताती है या फिर बताता है कि जब तक वो अपने टैलेंट्स के सहारे लड़कर उनके एक्सपीरियंस को बढ़ाता जाएगा उसकी टैलेंट्स का लेवल वैसे ही लगातार बढ़ता जाएगा और इस चीज में वो ये की मदद करने को रेडी था। और तभी उसकी एक हल्की सी चुटकी मारते ही वहाँ की स्पेशल जगह एकदम ही बदल जाती है और अब उस अंधेरी जगह को छोड़कर वो आ गए थे एक अजीब से डोमेन में जो कि किसी तरह के किला की एंट्रेंस लग रही थी। जो देखता ये भी हैरान होता पूछता है, आखिर सच में ये कैसी ताकत है? क्या ये कोई स्पेशल टैलेंट की शक्ति का हिस्सा है? पर फिर आखिर किस रैंक है? क्योंकि इतनी ताकत क्योंकि इतनी ताकत एक मोनार्च के पास तो कभी नहीं हो सकते। कि ये के पीछे खड़ा वो व्यक्ति उसे बताता है कि इस बनाए गए स्पेशल रूम के अंदर टाइम का फ्लो बाहर की दुनिया से बिल्कुल अलग चलता है। और यहाँ बताया गया एक महीना भी बाहर की दुनिया के लिए बस एक घंटा होगा। तो आपका मतलब है कि यह जगह अपने आप में बनावटी भी लगती है और ऊपर से साथ ही साथ ये टाइम के साथ भी छेड़ा छेड़ी करती है। जिस बात पर हाँ करता हुआ वो व्यक्ति ये को समझाता है, तुमने बिल्कुल सही कहा, पर याद रखना इस चीज का इस्तेमाल सिर्फ एक बार किया जा सकता है। तो अगर तुम अब एक बार स्पेशल रूम को छोड़कर चले जाओगे ये मौका फिर तुम्हें कभी नहीं मिलेगा और ना ही तुम कभी इस जगह के अंदर वापस आ पाओगे। तो बार यह डिसाइड करने की तुम क्या करना चाहते हो। और ये ध्यान भी ध्यान से सोच रहा था कि इस वक्त उसके लिए सबसे जरूरी जो काम था वो था जितनी जल्दी हो सके अपने लेवल को ग्रैंड मास्टर तक पहुंचाना, क्योंकि वो जानता था कि अगर यून फैमिली को विटैलिटी स्टोन कोर के बारे में अच्छे से पता चल गया तो वो जल्दी उसे इन्वेस्टिगेट कर कर उसे मारने की कोशिश करेंगे और उस पर अगर उसके पास उनसे लड़ने की ताकत नहीं हुई तो वो येयू की रक्षा तक भी नहीं कर पाएगा। और इसलिए ये फैसले को पक्के कर कर ये ध्यान उन्हें बताता है, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, मैं इस मौके को गंवा नहीं सकता, बल्कि मैं यहीं पर रहकर अपने सभी टैलेंट्स के लेवल को बढ़ाऊंगा। जो बात सुनकर वो व्यक्ति भी काफी खुश होता है कि अगले पल ये ध्यान पाता है कि वो वहाँ पर बस अकेला ही मौजूद था, पर फिर भी उस व्यक्ति की आवाज को सुन पा रहा था जो ये ध्यान को बता रहा था अगर ये ध्यान की किस्मत अच्छी हुई तो एक मोनार्च रैंक के पार आने के बाद वो उसे उसकी असली बॉडी में देख पाएगा। जो आपको क्या लगता है, लड़की होगी या फिर लड़का? क्योंकि इसकी हरकतों से तो मुझे लग ही रहा है कि ये पक्का कोई बंदी है। पर खैर कमेंट्स में अपने ओपिनियन को शेयर करो और जब सच सामने आएगा तो फिर देखेंगे कौन सही था। और यहाँ ये ध्यान सच में सोच रहा था कि क्या वो सच में यहाँ पर एक ग्रैंड मास्टर रैंक को भी सरपास कर सकता है। जो चीज उसे पहले लग रही थी कि बहुत टाइम लेगी, क्या वो सच में अब उस गोल तक पहुंच सकता है? कि तभी उस जगह पर एंटर करता आता है एक बहुत ही विशाल और खतरनाक सा मॉन्स्टर जिसका ये ध्यान और महसूस कर पा रहा था। एकदम ही खतरनाक और भयानक था। ये ध्यान अभी तक के जिन भी मॉन्स्टर से मिला था उसके सामने खड़ा ये वाला उन सभी से ताकतवर और भयंकर लग रहा था। और डरा हुआ ये ध्यान चिल्लाता बताता है, एक मिनट, क्या ये तो एक ग्रैंड मास्टर रैंक का मॉन्स्टर है? मैं तो अभी इस रैंक में पहुंचा भी नहीं, क्या मुझे अभी से इतने ताकतवर मॉन्स्टर से लड़ना पड़ेगा? कि संग जिनवू के शैडो सोल्जर जैसा लगता वो मॉन्स्टर जब अपने हाथ को हवा में उठाता ही है उस हर जगह का माहौल ही एकदम भारी हो जाता है, क्योंकि उस विशाल घातक मॉन्स्टर का ओरा ही इतना ज्यादा था। और ये ध्यान फैसला लेता है क्योंकि उस मॉन्स्टर का साइज ज्यादा था तो फिर वो यहाँ पर अपनी स्पीड का फायदा दिखाएगा, क्योंकि एक छोटी और तेज चीज हमेशा बड़ी के वार से बच सकती है। पर उसका ये फैसला भी एकदम बेकार था। वो मॉन्स्टर उससे बड़ा और ताकतवर होने के साथ साथ ही उससे ज्यादा तेज भी था कि वह हवा में ये के सामने आकर एक जोर का घुसा उसे दे मार उसे दूर पटक कर दीवारों के बीच में फेंक देता है। जो हमला खाने के बाद ये को भी कुछ पल लगते हैं वापस खड़े होने में। और अपनी जिंदगी में आज इतने टाइम बाद ये को रियलाइज हुआ था कि ताकतवर मॉन्स्टर्स क्या होते थे, क्योंकि इतने टाइम से ताकतवर टैलेंट्स को कॉपी कर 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 वो बाकियों से ज्यादा का लड़ाइयाँ आसानी से ही जीत गया था। पर आज उसके सामने खड़ा ये भयंकर जीव कुछ अलग ही था। और फिर अपने फैसले को पक्का करता वो सोचता है, यह सच में काफी भयंकर है, पर मुझे कुछ भी कर कर इसके बराबरी में सामना करना पड़ेगा। और जहाँ तक मुझे याद है इस वक्त येयू की तरफ रात हो रही होगी और वहाँ छह घंटे में सुबह हो जाएगी। तो अगर सुबह उठकर येयू को मैं बुरी हालातों में जमीन पर लिपटा बेहोश दिखा वो मेरी बहुत ही ज्यादा चिंता में आ जाएगी, इसलिए कुछ भी हो जाए मुझे उससे पहले अपने लेवल्स को बढ़ाना पड़ेगा और इस मॉन्स्टर को हराना पड़ेगा। यानी बाहर की दुनिया में चाहे छह घंटे या फिर एक दिन, पर यहाँ पर ये को शायद लगातार सालों तक उससे लड़कर उससे फटाफट अपने स्टेज के साथ साथ अपने सब टैलेंट्स को लेवल अप करना होगा ताकि भविष्य में यून फैमिली भी उसका कुछ भी ना बिगाड़ पाए। और फिर टाइम बाद नॉर्मल वर्ल्ड में हम देखते हैं कि सुबह का मौसम हो चुका था। सूरज की किरणें हर एक जगह पर उजाला डाल रही थी और इस नए दिन की शुरुआत करते मुर्गे तक भी अपने काम कुकड़ाने पर लगे थे क्योंकि उनके पास और घंटा कुछ काम नहीं है सिवाय सुबह सुबह लोगों की नींद खराब करने के। और हम मार्केट में भी हम देखते हैं हमेशा की तरह एकदम भीड़ लगी थी। लोग अपने अपने काम से मतलब रखकर इधर उधर सामान बेच और खरीद रहे थे। कच्चा ला लो, कच्चा है, माचो के कच्चा है, एकदम फ्रेश पीस मिलेंगे। कितने का कच्चा बताया आपने? हम कच्चा थोड़ी ना बेचते हैं, हम तो मेडिकल प्लांट्स बेचते हैं भाई। हराम खोर थप्पड़ मारूंगा मैं। खैर इस बखूबी के साथ साथ शक्तिशाली हंटर्स पे शिकार कर कर अपनी अपनी हंटिंग एबिलिटीज की तारीफें कर रहे थे। तुम तो सच में कमाल के हो, मुझे यकीन नहीं होता तुमने इस सिल्वर मून वुल्फ को अकेले ही मार दिया, जबकि इसका स्पीड टैलेंट काफी तेज होता है। जिस बात पर दूसरा आदमी भी बताता है कि उसने पूरी रात जाकर इसे पकड़ने की कोशिश की, जबकि हमारे येतिया ने इस वुल्फ को कहानी के कितने स्टेज पहले ही मार दिया था और अब पूरी सिटी तो जाग रखी थी। पर यहाँ अभी भी अपार्टमेंट की बिल्डिंग में हम अपने कमरे में परियों जैसी सो रही ये को पाते हैं जो कि मस्ती से सो रही थी और इस उम्र में होने के बावजूद भी उसे सपने किसी लड़कों के नहीं आ रहे थे, बल्कि वो तो नींद में भी अपने भाई का नाम ले रही थी क्योंकि उसे उसकी चिंता थी, क्योंकि उसका भाई हर एक पल कोई ना कोई उल्टा पुल्टा कांड कर सकता था। और यहाँ एक तरफ शाहजी और लिटिल जिन भी आराम से छोटे बच्चों की तरफ साथ सो रहे थे और अब तो उनकी दोस्ती भी पहले से काफी पक्की हो गई थी। और यहाँ येतियन के कमरे में जैसा यीशु ने सोचा था, ऊट पटांग हरकतों की वजह से येतियन का शरीर जमीन पर गिर रखा था, बिल्कुल एक डेड बॉडी की तरह। और इस पल उसे कोई भी आकर देख लेता उसे थोड़ी ना पता चलता कि येतियन की सोल स्टेट इस वक्त एक स्पेशल पोर्टल के अंदर थी और यहाँ उस स्पेशल जगह के अंदर जहाँ पर अब येतियन को उस मॉन्स्टर से लड़ते वक्त बहुत ही ज्यादा टाइम ऑलरेडी बीत चुका था और अब इस मॉन्स्टर से लगातार इतनी लड़ाई लड़कर तो येतियन पहले से बहुत ही ताकतवर हो गया था और अब तो उसे उस मॉन्स्टर के हर एक आरे हमले काफी आसानी से समय से पहले ही पता चल रहे थे और वो अब उसके हर एक हमले को अच्छे से डोज करता अब अपने एपिक स्टार के हो गए स्ट्रेंथ टैलेंट को एक्टिवेट कर कर अपने मुक्के में एकदम ताकत भर लेता है और उसके बाद उस मॉन्स्टर के वारों से बचता हुआ वो सीधा उस पर वार करने के लिए बढ़ता है। और अब तो येतियन का किया गया वो वार पहले से इतना ज्यादा ताकतवर हो गया था जिससे वो मॉन्स्टर तक भी पूरा काम कर पीछे को गिरता है, जबकि पहले ये ध्यान उस मॉन्स्टर पर खरोच तक भी नहीं लगा पाता था और वो मॉन्स्टर एकदम जोर से नीचे तो गिर गया था पर अभी हारा नहीं था। और ये ध्यान भी इस बात को जानता हुआ अब अपने आप पे पूरा का पूरा कॉन्फिडेंट था और एकदम बैडस बनता वो बता रहा है, माफ करना पर अब इस चीज को खत्म करने का वक्त आ चुका है क्योंकि मेरे बैटल टाइप का टैलेंट पूरी तरह से अपग्रेड हो चुका है। और फिर हम ये को इस नए रूप में देख पाते हैं। उसके बाल लंबे हो चुके थे, उसका ऑरा भी पहले से बेहतर बन चुका था और वो कतई ही एकदम बैडएस लग रहा था। एंड अब शायद हम फाइनली कह सकते हैं कि ये संग जिनवू की बराबरी का बैडएस था। और फिर हम ये तियान की टैलेंट्स की लिस्ट देखते हैं और उसका कल्टीवेशन टैलेंट तो ट्रांसेंडेंट टायर का था और उसके ट्रेजर हंटिंग और स्पेशल टैलेंट को छोड़कर बाकी सभी के सभी लड़ने लायक टैलेंट अब एपिक स्टार के हो चुके थे। यानी अब उसका हर एक छोटा सा छोटा टैलेंट उसे लड़ने में एकदम जहरीला बनाता था। और अब ये तियान से इरिटेट होकर वो मॉन्स्टर भी एक नई ट्रिक इस्तेमाल करता है और बड़े से पत्थर को तोड़ तोड़ कर उनके टुकड़ों को पकड़ कर वो अपनी पूरी तेजी से उन्हें ये तियान की तरफ फेंकता है और उस मॉन्स्टर के हाथ से ही किया गया वार मिसाइल से कम नहीं था। पर ये तियान अपने डैगर को कस के पकड़ता है। उसमें ये फीलिंग कमाल की होती है जब तुम्हें पता होता है कि तुम्हारी मेहनत का फल तुम्हें मिलने जा रहा है। और फिर वैसे ही एकदम तेजी से उठता हुआ वो हवा में एक्टिवेट करता है अपने एपिक स्टार के नाइफ टैलेंट को और वहां पर इस्तेमाल करता है अपनी नई स्किल स्पोर्ट कंट्रोल, जिसके स्लैशेस अब इतने तेज और खतरनाक हो गए थे कि ये तियान का वो नाइफ टैलेंट उसकी तरफ आ रहे हर एक मिसाइल पत्थर को कुछ ही सेकंड्स में एकदम चीर कर रख देता है, जबकि पहले अपने कमजोर नाइफ टैलेंट का वो शक्तिशाली अपोनेंट्स के खिलाफ इस्तेमाल तक भी नहीं कर पाता था। और अब उस मॉन्स्टर को खत्म करने की तैयारी करता वो उसे एक आखिरी शुक्रिया करता है। बाहर की दुनिया में यह कुछ पलों के लिए होगा, पर यहाँ पर यह बात सच्ची है कि तुमने हमारे बहुत समय तक लेवल अप करने में मदद की और इसलिए अब तुम्हें मैं यहाँ पर खत्म करूंगा। और फिर वैसे ही अपने स्पीड टैलेंट को एक्टिवेट करके वो अगले ही पल उस मॉन्स्टर के सामने आ गया था। पर उस मॉन्स्टर ने भी उसे नोटिस तो कर लिया था कि यहाँ पर ये तियान अपने शैडो टैलेंट का इस्तेमाल करता है और उस मॉन्स्टर की नजरों में एकदम गायब हो जाता है। और फिर अगले पल ये तियान ने न जाने कितने ही सारे लगातार वार उस मॉन्स्टर के ऊपर कर दिए थे और फाइनली इतनी मार खाने के बाद ये तियान ने उस मॉन्स्टर को मार दिया था। और वो भी खुश होता कहता है, हाँ मैं जीत तो गया, पर लगता है कि बाल काफी लंबे हो चुके हैं। उम्मीद करता हूँ असली दुनिया में जागने के बाद ये लंबे ही ना हो, क्योंकि वेल अंदर ही अंदर से वो ये उसे गालियां नहीं खाना चाहता था। और वेल अब का ये तियान क्या एक ग्रैंड मास्टर या फिर बाय एनी चांस एक मोनार्च रैंक के करीब आने वाला है या फिर आ चुका है, ये जानने के लिए तो आपको वेट करना पड़ेगा इसके अगले एपिसोड का। मेरी एक धमकी सुन लो भाई, जब ऑथर चैप्टर्स डालता ही नहीं है तो मैं उसे जबरदस्ती बनाकर कैसे डलवा दूं, थोड़ा समझा करो ना। अगर बाय चांस मैं कोई भी स्टोरी को कवर कर रहा हूँ और उस पर सपोर्ट अच्छा आ रहा है, ये बात जान के रखो, मैं भी उस पर वीडियोस बनाता ही रहूंगा। पर बात है चैप्टर्स के आने की, चैप्टर्स आएंगे तो आगे कवर करूंगा ना, क्योंकि talent copycat का तो खुद मैं बहुत दिल से वेट करता हूँ। तो आपको पता है ना क्या करना है, इस वीडियो के नीचे कम से कम साढ़े तीन सौ कमेंट्स करने हैं और कमेंट्स में आप लोग अपनी अपनी बातें डिस्कस कर सकते हैं। और बाय the way हमारा गोल है इस मंथ के एंड तक इक्यावन के सब्सक्राइबर्स तक पहुंचने का, तो फटाफट जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगली वीडियो का इंतजार करते हुए बेल आइकन को दबाकर मेरी बाकी वीडियोस को एंजॉय कीजिए। सो एनीवेज गाइस, for now bye, goodbye, sayonara, जाना।